हेलो दोस्तों, स्वागत है एक और नए वीडियो में। मेरा नाम है आशीष और आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं proof of reserve के बारे में। क्या है ये proof of reserve, क्यों इसकी ज़रूरत हमें पड़ने लग गई है और कैसे आप किसी भी एक्सचेंज का proof of reserve जो है वो पता कर सकते हैं, क्या उसके टूल्स हैं और क्यों ज़रूरी है आपको ये पता होना। और साथ ही बहुत सारे जो यूज़र हैं हमारे आज के टाइम पे Indian Exchange में ट्रेड कर रहे हैं, तो ऐसा कौन सा एक्सचेंज है जिसने Indian Exchange में से proof of reserve दिया है और ऐसा कौन सा एक्सचेंज है जो अब तक proof of reserve के बहाने से बस बेवकूफ़ बना रहा है यूज़र को, उसके बारे में यहाँ पे बात करेंगे और आपको बताएंगे कि क्या ये Indian Exchange safe है या नहीं है। तो इस वीडियो को ध्यान से देखिएगा, वीडियो अच्छा लगे तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करिएगा, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब का बटन जरूर दबा दीजिएगा और वीडियो को सभी यूज़र्स तक शेयर कर दीजिएगा जिससे उन्हें भी इस चीज़ के बारे में पता हो सके। तो सबसे पहले बात करते हैं कि proof of reserve है क्या। तो देखो, proof of reserve दोस्तों एक तरीका है ये पता करने का कि जितने भी क्लाइंट हैं, जैसे समझ लो कोई एक्सचेंज है, Binance है, तो Binance में जितने भी यूज़र हैं मिलियंस में, बिलियंस में, तो क्या उन सभी यूज़र्स का जितना भी फंड है वहाँ पे उस फंड के एवज में उनके पास में सफिशिएंट जो एसेट है वो है या नहीं है, या जितनी भी होल्डिंग्स है उनकी होल्डिंग्स के बराबर उनके पास में रिजर्व है या नहीं है। तो proof of reserve इसे ही कहते हैं। मतलब आपको ये पता होना चाहिए कि आप जिस भी एक्सचेंज में ट्रेड कर रहे हैं वाकई में वो उतना फंड वहाँ पे होल्ड कर रहा है या नहीं कर रहा है। अगर आपको वो फंड नहीं पता चल रहा है, इसका मतलब है वो एक्सचेंज आपसे कुछ छुपा रहा है। जैसे यहाँ पे बात की जाए FTX की, तो FTX में आपका जितना भी फंड था, जितने भी यूज़र्स का वहाँ पे फंड था, वो उसे मिसयूज़ कर रहे थे। रियलिटी में हमें डिजिट्स में तो हमारा फंड वहाँ पे दिखाई दे रहा था, पर रियलिटी में वो फंड वो कहीं और यूज़ कर रहे थे, जिसका यहाँ पे खुलासा होते ही वो एक्सचेंज कोलैप्स होना स्टार्ट हो गया। तो यही चीज़ें आगे चल के किसी और एक्सचेंज के साथ भी हो सकती है। और इसकी शुरुआत जो है यहाँ पे जब FTX का कोलैप्स हुआ तो CZ जो Binance के CEO हैं उन्होंने ही यहाँ पे इसकी शुरुआत करी और ख़ुद भी उन्होंने proof of reserve दिया और दूसरे एक्सचेंजेस को भी इनकरेज किया कि आप लोग भी proof of reserve यहाँ पे दें। जिसके बाद में अगर आप देखोगे तो चाहे वो Kucoin हो, Huobi हो, Bybit हो, ऐसे बड़े बड़े एक्सचेंज जो है आए, उन्होंने proof of reserve दिया। पर यहाँ पे बात की जाए इंडियन एक्सचेंजेस की, तो Indian Exchange में से अभी तक सिर्फ एक ही एक्सचेंज है जिसने ये proof of reserve दिया है और ये है दोस्तों CoinDCX। हालांकि उन्होंने जो proof of reserve में डॉक्यूमेंट में दिखाया था वो चीज़ें आज थोड़ा सा डिफरेंस है, मतलब उसमें जो अमाउंट था पहले कुछ अलग था, आज कुछ अलग है। तो देखो, proof of reserve आपके पास में होना, आपको पता होना ये बहुत ज़रूरी है।
पर इससे ये 100% श्योर नहीं होता कि कोई भी एक्सचेंज अगर आपको proof of reserve दे दिया है तो वो बहुत ही सिक्योर है। देखो उसके साथ में कुछ भी हो सकता है, हैकिंग हो सकती है, या फिर वो कहीं ऐसी जगह पे इन्वेस्ट कर दे जहाँ पे उसका सारा फंड डूब जाए। हो सकता है उसका जो टोकन वो सबसे ज़्यादा क्वांटिटी में होल्ड कर रहा है, जो भी एसेट वो होल्ड कर रहा है वो एसेट की वैल्यू डाउन हो जाए। समझ लो आज Binance है, Binance के पास में सबसे ज़्यादा मात्रा में USDT है और अगर वो USDT collapse होना स्टार्ट हो गया, जैसे टेरा लूना का था, है ना, तो सेम वैसा ही केस अगर होता है और USDT की वैल्यू गिर के आधी हो जाती है और उसके और नीचे गिर जाती है, तो ऐसे में उस एक्सचेंज का क्या होगा, भले उसने proof of reserve दिया है। तो मेरे हिसाब से proof of reserve से ये सिद्ध नहीं होता कि कोई भी एक्सचेंज जो है बहुत ही ज़्यादा सेफ़ है, पर हाँ ये है कि वो आपके फंड को सेफ़ दिखाने का प्रयास बिल्कुल कर रहे हैं। तो ये एक अच्छा तरीका है, आप ऐसे एक्सचेंजेस पे ही ट्रेड करें जहाँ पे proof of reserve दिया गया है। अब बात करते हैं यहाँ पे कि proof of reserve पता कैसे करें। तो देखो सबसे पहला तरीका है यहाँ पे जो proof of reserve है उसके लिए आपको यहाँ पे एक्सचेंज पे आना है, कॉइन मार्केट कैप पे आना है। उसके बाद में एक्सचेंज पे आके स्पॉट पे अगर आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो आपके पास में यहाँ पे Binance, कॉइनबेस, क्रैकन ये सब आ जाएंगे। और इसके बगल में यहाँ पे अगर आप देखोगे तो यहाँ पे आ रहा है एक्सचेंज रिजर्व डेटा अवेलेबल। तो यहाँ पे जिस जिसने यहाँ पे proof of reserve दिया है उसका डेटा आपको दिख जाएगा। पर एक और टूल है जो कि है यहाँ पे नैनसेंस, और नैनसेंस अगर आप देखोगे तो ये भी जो है यहाँ पे ये पूरा का पूरा proof of reserve provide करने का काम कर रहा है। यहाँ पे नैनसेंस पे आके और आपको देखो एंटिटीज़ पे क्लिक करना है। उसके बाद में अगर आप देखो तो Binance हो गया, OKX हो गया, Crypto.com, Kucoin, Huobi, Bybit, Bitfinex, Gate.io, ऐसे ये जो बड़े एक्सचेंज हैं इन्होंने यहाँ पे जो ये proof of reserve है ये प्रोवाइड किया है। और इस पर आप क्लिक करके देख सकते हो। यहाँ पे व्यू पे क्लिक करोगे तो जो भी इनका जो एसेट है, टोटल एसेट है, और जहाँ पे जिसमें यहाँ पे टोकन एलोकेशन है वो सब आपको यहाँ पे दिखाई देगा। और यहाँ पे आप एक चीज़ और कर सकते हो, जैसे अभी अगर यहाँ पे आप देखो तो इसमें लगभग 65 बिलियन 66 बिलियन डॉलर समथिंग अभी दिख रहा है। ये धीरे धीरे लोड होता है क्योंकि बैलेंस ज़्यादा है तो सब जगह से जितना भी है देखो ऑल चेन्स में जितना भी यहाँ पे बैलेंस होगा, जहाँ जहाँ इन्होंने होल्ड किया होगा वो सब आपको यहाँ पे दिखेगा, टोटल एसेट दिखेगी। साथ ही इनके वॉलेट एड्रेस भी यहाँ पे दिखाई देंगे जिनमें आप चेक कर सकते हो। जैसे अभी देखो BUSD है, BUSD में सबसे ज़्यादा Binance के पास में आज के टाइम पे होल्डिंग है। अब मान लो कि BUSD collapse करना स्टार्ट कर दे, $1 उसका जो बैकिंग है $1 से है, $1 से सीधे आधी वैल्यू हो जाए तो फिर ऐसे में क्या होगा, इनकी वैल्यू कहीं ना कहीं डाउन हो जाएगी। USDT भी देखो इनके पास में भारी भारी मात्रा में है, तो ये भी अगर कोलैप्स होना स्टार्ट हो गया तो फिर क्या होगा, ऐसे में proof of reserve भले इन्होंने दिया है, प्रॉब्लम किसी के साथ भी हो सकती है। इसलिए सबसे पहला तरीका जो सबसे ज़्यादा सिक्योर है वो है आपके फंड को आपके हार्डवेयर वॉलेट में रखना और ऐसे कॉइन में रखना जो सबसे ज़्यादा सेफ हो।
चाहे वो USDT हो, चाहे वो BSD हो, है ना। ऐसे बहुत सारे कॉइन हैं जो स्टेबल कॉइन तो हैं आज के टाइम पे, पर वो भी डीपैग होना स्टार्ट कर देते हैं। तो ये आपके लिए मतलब चाहे आप कितना भी सिक्योर हो जाओ, कभी ना कभी कुछ ना कुछ इंसिडेंट तो हो ही जाता है, पर ऐसे कॉइन्स में रखो जो सेफ हो। तो यहाँ पे अगर आप देखो 66 बिलियन डॉलर समथिंग कुछ दिख रहा है, बिलियन में नहीं है और ज़्यादा है I think ये। और यहाँ पे अगर आप देखो इस जगह पे, तो यहाँ पे भी अगर आप आते हो और यहाँ पे क्लिक करते हो तो ये आपको डेटा यहाँ पे दिख जाएगा। यहाँ पे देखो 58 दिखाई दे रहा है और यहाँ पे अगर आप देखोगे तो यहाँ पे 66 दिखाई दे रहा है। तो इसको मैच करो आप, ये भी यहाँ पे डिफरेंस आ रहा है और इस पर भी डिफरेंस आ रहा है। तो ये हम 100% श्योर नहीं हो सकते कि वाकई में ये जो है प्रॉपर हर चीज़ सही है। हो सकता है यहाँ पे ट्रांसफ़र भी हो, बहुत सारे एक्सचेंज ऐसा करते हैं, proof of reserve के टाइम पे फंड ला के वहाँ पे आपको proof of reserve दिखा देते हैं, बाद में विड्रॉ कर लेते हैं, ऐसा भी होता है। अगर यहाँ पे हम बात करें जो CoinDCX है उसकी, तो देखो यहाँ पे 24 तारीख को इन्होंने CoinDCX में proof of reserve के तौर पे कितना दिखाया था, 125 बिलियन डॉलर, ठीक है। अब ये 125 बिलियन डॉलर जो है आज के टाइम पे यहाँ पे कितना है, नॉनसेंस की प्रोफाइल पे जाके देखें। देखो यहाँ पे मैंने ओपन किया CoinDCX, आप बोलो तो यहाँ पे मैं क्लिक करके वापस से ओपन कर लेता हूँ। और इस जगह पे अगर हम व्यू पे क्लिक करेंगे तो देखो अभी के टाइम पे यहाँ पे कितना फंड दिख रहा है, ठीक है। यहाँ पे अगर आप देखो तो 66 बिलियन डॉलर के करीब में दिखाई दे रहा है, पर रियलिटी में इन्होंने कितना दिखाया था, 125 बिलियन डॉलर। तो बाकी का बैलेंस कहाँ गया, बाकी का बैलेंस अभी यहाँ पे नहीं दिख रहा है। और देखो सब चीज़ें वही है, अगर आप यहाँ पे देखो सेम इमेज है, सब चीज़ें हैं। अगर मैं यहाँ पे कुछ गलत कर रहा हूँ तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। पर यहाँ पे जो इन्होंने बैलेंस उस समय दिखाया था 24 तारीख को, I think यहाँ पे 24 नवंबर को है, और उसके बाद में अगर आप देखो तो आज के टाइम पे यहाँ पे बैलेंस जो है 68 बिलियन डॉलर समथिंग दिख रहा है। तो ये इतना ज़्यादा जो कमी है, 50% से भी ज़्यादा यहाँ पे बैलेंस लगभग कम हो गया है। तो ये क्यों हो रहा है, और अगर ऐसा हो रहा है तो ये गलत है, ठीक है। भले यहाँ पे कोई भी प्रूफ दे दे, पर वो 100% यहाँ पे सिक्योर नहीं है मेरे हिसाब से, पर प्रूफ दिया है तो अच्छी बात है। अब यहीं पे अगर बात करें तो इसके अलावा इन्होंने WazirX ने यहाँ पे बोला ज़रूर है, पर अभी तक इन्होंने नहीं दिया है। WazirX के अलावा कॉइन स्विच कुबेर है, जिसका नाम मैंने आपको बहुत पहले ही बोला था कि आपको इस एक्सचेंज को यूज़ नहीं करना है। मैं तो यूज़ नहीं करता हूँ, बहुत सारी कंप्लेंट्स भी आती है। मैंने बहुत पहले 5 से 6 महीने पहले जब I think यहाँ पे TDS implement हुआ था, उस समय मैंने आपको बोला था कि जो कॉइन स्विच कुबेर है उसे आपको यूज़ नहीं करना है, बहुत सारी कंप्लेंट्स है, क्लियरली आपको मना किया था। और साथ ही मैंने CoinDCX का भी बोला था कि अभी ये USDT, TRX और जो BTC है इस पर विड्रॉल कर रहे हैं, दे रहे हैं, पर आगे चल के ये प्रूफ मांगेंगे। तो अगर आपके पास में बहुत बड़ा फंड है तो मत होल्ड करना, आपको आगे चल के प्रॉब्लम हो सकती है। यहाँ पर अगर आप देखो तो कॉइन स्विच कुबेर ने किसी थर्ड पार्टी से यहाँ पे जो है ऑडिट कराया और इन्होंने कोई भी वॉलेट एड्रेस नहीं दिया है, कुछ भी नहीं दिया, और सिर्फ इन्होंने फाइंडिंग्स में ये लिखा है कि that as of November 4 total CoinSwitch Kuber holdings are greater than total user holding. तो बस इतना दे दिया इन्होंने और बस अपना पल्ला जो है झाड़ लिया है। ना तो इन्होंने कोई वॉलेट एड्रेस दिया, ना ही यहाँ पे अगर आप देखो नॉनसेंस पे कोई भी इनकी यहाँ पे रिपोर्ट नहीं है, ना ही इनका कोई वॉलेट एड्रेस है। सिर्फ एक ही यहाँ पे एक्सचेंज है, वो भी CoinDCX। और CoinDCX में भी अगर आप देखोगे तो जो इन्होंने एड्रेस और जो भी चीज़ें यहाँ पे दी थी 125 बिलियन डॉलर समथिंग का, वो आज यहाँ पे डिफरेंस जो है यहाँ पे बहुत बड़ा दिखाई दे रहा है। तो इससे ये सेफ़ नहीं हो जाता कि यार हाँ ये सारे एक्सचेंज जो है वो सेफ़ हैं, ये आगे चल के हो सकता है कुछ भी प्रॉब्लम हो, ऐसा इतना बड़ा अमाउंट कैसे कम हो गया। आप ज़रूर कमेंट सेक्शन में बताना, मैं कुछ गलत तो यहाँ पे नहीं देख रहा हूँ, बट इन्होंने यहाँ पे दिया है ये ज़रूर यहाँ पे मतलब दिखाई देता है। बाकी जितने भी एक्सचेंज हैं, चाहे वो जैपे हो, यूनो कॉइन हो, कॉइन स्विच कुबेर हो, है ना, Giottus हो और बिट BNS हो, जितने भी एक्सचेंज हैं ये कोई भी आपको यहाँ पे अभी तक proof of reserve नहीं दे पाए हैं और ये एक बहुत बड़ा रिस्क है। अगर आप ऐसे एक्सचेंज पे ट्रेड कर रहे हैं जहाँ पे अभी तक जिनका proof of reserve नहीं आया है तो वो बिल्कुल भी सेफ़ नहीं है। हालांकि मैं ये भी कह रहा हूँ कि देखो proof of reserve जिसने दे दिया है वो भी सेफ़ नहीं है, उसमें भी प्रॉब्लम हो सकती है, जो चीज़ें मैंने आपको बताई। पर proof of reserve जिसने दिया है वो फिर भी एक खतरे के निशान से थोड़ा सा बाहर दिखाई देता है और ऐसे ही एक्सचेंज को आपको यूज़ करना चाहिए, ठीक है। तो नॉनसेंस पे आके आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं, एंटिटीज़ में आके जो भी आपको देखना हो यहाँ पे सभी के बैलेंस और सब चीज़ें आपको यहाँ पे दिखाई दे जाएगी। जिस जिसने यहाँ पे दे दिया है उन्हीं एक्सचेंजेस को यूज़ करना है। देखो मैं खुद जो है Binance यूज़ करता हूँ, Huobi, OKX, Kucoin use करता हूँ और Indian Exchange मैंने अभी उनसे दूरियाँ बना ली है क्योंकि मुझे Indian Exchange बहुत ज़्यादा सेफ नहीं लगते। दूसरा, विड्रॉल में प्रॉब्लम आ रही है तो यार अगर अपन बड़ा फंड रखेंगे तो आगे चल के प्रॉब्लम आएगी ही आएगी। आपसे डॉक्यूमेंटेशन मांगा जाएगा, नहीं दे पाओगे तो आपका अकाउंट ब्लॉक होगा, बहुत सारी प्रॉब्लम होगी और इतना बड़ा जो रिस्क है वो हम नहीं ले सकते। तो यही था दोस्तों आज का वीडियो। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर देना, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करके जाना। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.